हेलो दोस्तों, ना बेलना ना गूंदना, एक कप गेहूँ के आटे से बनाएँगे और आलू से बहुत ही खस्ता और एकदम करारी करारी kachori. तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमने एक एक टेबल स्पून हमने जीरा लिया है और एक टेबल स्पून हमने साबुत धनिया जो होता है वो लिया है और आठ दस हमने वो काली मिर्ची ली है और दो तीन लाल मिर्ची जो होती है साबुत वो ले लिए और उसको सारा पैन में डाल के तो इसको भून लेंगे। तो एक दो मिनट के लिए ऐसे ही हम बिल्कुल धीमी आंच में इसको अच्छा करारा कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका मसाले का, हमारी kachori में बहुत ही अच्छी लगती है। तो ऐसे ही हम भून लेंगे धीमी आंच में ही अच्छा करारा कर लेंगे इसको। तो ये आप देखिए, ये भून के हमने बिल्कुल तैयार कर दिए, अच्छी करारी हो गए हैं ये मसाले। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इनको थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो उस तब तक हम एक पैन रख लेते हैं और इसमें हम एक चम्मच तेल डाल रहे हैं, रिफाइंड डाल रहे हैं। तो थोड़ा गर्म होने देंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम ये हींग डाल रहे हैं एक चुटकी। तो हींग से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और थोड़ा सा जीरा डाल लेते हैं, हल्का सा ही डालेंगे और हल्का सा इसको भून लेंगे, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेंगे इसका, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। और उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं एक कप पानी। तो एक कप पानी को डाल के इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल लेंगे। तो ये आप देखिए, अभी हमें मसाले में भी नमक डालना पड़ेगा, इसलिए हम थोड़ा ही डालेंगे नमक अभी। और इसे उबलने अच्छे अच्छा उबाल आने लग गया है। तो उसके बाद एक कप हमने गेहूँ का आटा लिया है। तो हम एक हाथ से मिक्स करते रहेंगे और एक हाथ से इसे अच्छी तरह से गुठलियाँ ना पड़े तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ भी ना हो। वैसे गुठलियाँ होती नहीं है, इसको अच्छी तरह से हम बिल्कुल डो के फॉर्म में ले आएँगे और गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे। तो ये आप देखिए, ये बन के बिल्कुल तैयार कर दिया हमने। तो गैस को बंद कर देते हैं। उसके बाद हम दूसरा पैन रख लेंगे और इसमें हम दो चम्मच तेल डाल रहे हैं। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। उसके बाद थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे और थोड़ी सी हम एक चुटकी इसमें भी हींग डाल रहे हैं और आधा चम्मच वो डाल रहे हैं सौंफ। तो सौंफ से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो ज़रूर डालें। और ये थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल लेंगे। कड़ी इसको हल्का सा हम कलर चेंज कर लेंगे इसका, ज़्यादा भी नहीं भूनेंगे, हल्का सा ही भूनेंगे। तो गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे इस टाइम पे भी। और ये दो हरी मिर्ची को हमने बारीक काट लिया था, इसे डाल देते हैं। इसे भी हल्का सा भून लेंगे।
तो उसके बाद हमने ये थोड़ा सा लहसुन लिया था, तीन चार फली तो ग्रेट कर लिया था और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया था एक तो दोनों को ही हमने अलग अलग ग्रेट कर लिया था। तो इसको भी डाल देते हैं। तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारी kachori में लहसुन और अदरक का। तो इसको भी हल्का सा कलर चेंज कर देंगे, ये आप देखिए तो ये भी हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने ये दो आलू मीडियम साइज़ के उबाल लिए थे और हाथों से ही हल्के मोटे मोटे क्रश कर लिए थे, इन्हें भी डाल देते हैं। उसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आलू को। तो दो तीन मिनट हम ऐसे ही दो मिनट या ढाई मिनट तक ऐसे ही भून लेंगे। तो थोड़ा मसाले इसमें पहले ऐड कर लेते हैं तो थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, स्वाद के अनुसार ही डालेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर हम डाल रहे हैं। उसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। और ये जो हमने मसाला जो हमने वो करा था, गैस में भूना था तो उसको हमने कूट लिया था अच्छी तरह से मोटा मोटा ही रखा था तो उसे भी डाल देंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस मोटे दरदरे से मसाले का। तो इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। और थोड़ा सा हम ये चाट मसाला डाल रहे हैं तो इसे भी मिक्स कर लेंगे। और दो मिनट के लिए अच्छी तरह से आलू के मसाले को अच्छी तरह भून लेंगे। तो थोड़ा सा मोटा मोटा आलू रहे तो वही ज़्यादा अच्छा लगता है, जैसे समोसे का होता है, वैसे ही kachori में भी अच्छा लगता है। तो इसको अच्छी तरह से मिलाते हुए अच्छी तरह भून लेंगे। तो ये आप देखें हमने अच्छी तरह से भून लिया है इसे। और थोड़ा सा धनिया की पत्तियाँ हम इसमें डाल देंगे। तो इन्हें धनिया की पत्तियों को भी मिक्स कर लेंगे और गैस को हम बंद कर लेंगे अब। तो उसके तब तक हमारा ये दस मिनट हो गए हैं। तो ये भी अच्छी तरह से ठंडा मतलब हल्का ठंडा हो गया है। ठीक है मतलब हाथ लगाने लायक। तो इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, अच्छी तरह मतलब सॉफ्ट कर लेते हैं। हल्का सा तेल हमने हाथों में लगा लिया था। तो ये हो गया है, उसके बाद हम लोई तोड़ लेंगे इसमें। तो जैसे हम रोटी के लिए बनाते हैं, ऐसे ही लोई बना लेंगे। ये आप देखिए, और ऐसे ही हम हाथों से हल्का सा इसे दबा के उंगलियों से थोड़ा सा चपटा कर लेंगे। बिल्कुल आसानी से हो जाएगा। तो आपको बेलने की भी झंझट नहीं है इसमें। और इसको, इसमें हम आलू का जो मसाला बनाया था वो हम इसमें भर देंगे। तो ये दो चम्मच हम भर रहे हैं।
तो इसको हल्का सा उंगलियों से दबा लेंगे अंदर की तरफ़ मसाले को और जो हमारा आटा, आटे का डो है उसको हम बाहर को ला के इसको बंद कर देंगे। तो ये आप देखिए बिल्कुल आसानी से इसको वहीं मोड़ देंगे और ऐसे करके हल्की सी चपटी कर लेंगे, जैसे टिक्की का शेप होता है kachori का तो वैसे ही हल्के से दबा लेंगे। तो ऐसे ही हमने बना के सारी तैयार कर दी है। तो उसके बाद इधर हमने पैन में, कढ़ाई में तेल गरम कर लिया था तो हल्का गरम ही है। तो इस टाइम पे ही हम ये कचौरियों को इसमें तेल में जितनी भी आएँगी उतनी डाल लेते हैं। तो ज़्यादा गरम तेल में नहीं डालेंगे, हल्का ठंडा ही रहेगा तेल तो उसी, इसी टाइम पे हम इसे डाल लेंगे। ज़्यादा गर्म रहेगा तो एकदम से फट जाएँगी। तो ये आप देखिए, अब हम पलट लेते हैं इनको। तो तीन चार मिनट तक तो हमने बिल्कुल इन्हें छेड़ा ही नहीं है। अब बिल्कुल हल्का कलर आने लग गया था ऊपर की साइड भी तो तभी हमने इन्हें छेड़ा है। तो ये आप देखिए उलट पलट करके दो तीन बार अच्छी करारी बन गई है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। तो शुरू में तो हमने बहुत ही धीमी आंच में ही इन्हें सेका है। तो ये बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो ये हमने सारी बना के बिल्कुल तैयार कर दी है। तो अब आप इसे सॉस के साथ या फिर चाय के शौकीन हो तो चाय के साथ खा सकते हैं। Thank you.